Hey guys, welcome back to my YouTube channel, and again today we are starting with certain amount of new topics for commerce students. मुझे बहुत सारे बच्चों के मैसेजेस आए थे that they want something कि उनसे जिनसे उनका बेसिक क्लियर हो जाए accounts का, इसलिए आज मैंने एक एकदम बेसिक एकदम जीरो लेवल पे जाके मैं उन बच्चों के लिए आज ये वीडियो बना रहा हूँ जो commerce में पहली पहली बार आए हैं, जिन्होंने accounts पहली पहली बार पढ़ा है, जिनको accounts का अभी तक कुछ नहीं आता है। इसलिए मैंने आज एक वीडियो बनाया है जिससे मैं उनको एबीसीडी सिखा सकूँ, accounts के बेसिक टर्म सिखा सकूँ, जिससे वो accounts को आगे और थोड़े अच्छी तरह से फ्लरिश कर सके, जिनसे वो accounts को आगे और अच्छे से समझ सके। देखो, अब accounts को समझने के लिए आपको accounts की भाषा को समझना जरूरी है, accounts की लैंग्वेज को समझना जरूरी है। इसलिए मैं आज आपको accounts के टर्म सिखाऊंगा। ये कुछ टर्म्स है जो स्पेसिफिकली accounts के पर्पज से हम लोग यूज करते हैं, वो उन टर्म्स को आज मैं डिफाइन करने वाला हूं इन डिटेल, इन डिटेल, एकदम in detail. I guarantee you आपकी टेक्स्ट बुक इतना डिटेल में आपको नहीं दे पाएगी जितना मैं दे पाऊंगा। इसलिए ये वीडियो को एंड तक सुनते रहना, बीच में कहीं गायब मत होना, अच्छी अच्छी बीच में कहानियां भी मैं बताता रहूंगा, बस यहीं पे बैठ के सुनते रहना, राइट। सो आज मैं आपको सबसे पहला बेसिक टर्म सिखा रहा हूं accounts का। सबसे पहला मेरा टर्म है ट्रांजैक्शन। वैसे ही ट्रांजैक्शन हमने वर्ड बहुत बार यूज किया है या बहुत बार यूज करते हुए लोगों को सुना है, बट accounts थोड़ा सा चीजों को अपने लिए स्पेसिफिक करता है। ट्रांजैक्शन वर्ड का मतलब होता है लेन देन, ट्रांजैक्शन वर्ड का मतलब होता है एक्सचेंज। तो मैं यहां पे लिख देता हूं that the word transaction means exchange. हम जब कभी भी किसी भी चीज की अदला बदली करते हैं, एक्सचेंज करते हैं, उसे accounts बोलेगा ट्रांजैक्शन, उसे accounts कहेगा ट्रांजैक्शन। फॉर एग्जाम्पल, आप एक शॉपकीपर के पास गए, आपने उसको गुड्स दिए, पैसे दिए, उसने आपको गुड्स दिया, इट्स एन एक्सचेंज। आपके घर पे काम वाली मासी आती है, राइट, उन्होंने आपके घर पे काम किया, मतलब अपनी सर्विसेज दी, आपने उनको सैलरी दी, इट्स एन एक्सचेंज। सो किसी भी तरह का एक्सचेंज ट्रांजैक्शन माना जाता है। बट accounts हर तरह के ट्रांजैक्शन को इंपॉर्टेंस नहीं देता, accounts हर ट्रांजैक्शन को इंपॉर्टेंस नहीं देगा। Accounts में कुछ स्पेसिफिक transactions ही रिकॉर्ड होते हैं, मैं डिफाइन करूंगा उसको भी। तो accounts में दो तरह के transactions रिकॉर्ड होते हैं, मतलब दो तरह के टोटल transactions होते हैं। पहला हो गया इकोनॉमिक transactions और दूसरा हो जाता है नॉन इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन। ट्रांजैक्शन दो हो गए, पहला हो गया इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन, दूसरा हो जाता है नॉन इकोनॉमिक transactions. मैं डिटेल में बताऊंगा। Economic transactions are those particular transactions which are done with the motive of earning profit. ये वो transactions होते हैं जिन्हें प्रॉफिट कमाने के मोटिव से किया जाता है। इनका मेन मोटिव है पैसे कमाना, पैसे बनाना, to earn money. So these are those transactions which are done with the motive of earning profit. जबकि नॉन इकोनॉमिक transactions वो होते हैं जिनके पीछे कोई भी प्रॉफिट मोटिव होता नहीं है। They are non profit motive transaction. इनके पीछे पैसे कमाने का कोई भी मकसद नहीं है। डिफाइन करता हूं मैं आपके लिए।
फॉर एग्जाम्पल, मेरी कोचिंग इंस्टीट्यूट में जब मैं पढ़ाता हूँ वहाँ मैं लोगों से फीसेस लेता हूँ, वहाँ मैं लोगों से पैसे लेता हूँ, right. So this that is an economic transaction. वो मेरे लिए एक इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन होगा क्योंकि वहाँ पे मैं मेरे सर्विसेज के बदले सामने लोगों से फीस कलेक्ट कर रहा हूँ। बट वही सर्विसेज अगर मैं घर जाके मेरे छोटे भाई बहन को देता हूँ, मेरे आस पड़ोस के लोगों को देता हूँ, ऐसे आ जाओ चलो डाउट से पूछ लो चले जाओ, so it's a non economic transaction, क्योंकि भैया मैं मेरे भाई से पैसे नहीं लेता, मैं मेरी बहन से पैसे नहीं लूंगा, वो एक नॉन इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन होता है। आपकी मदर शेफ है, राइट। अब अगर वो किसी होटल में जाके खाना बना रही है तो she is getting salary for the same, that is an economic transaction. But mummy अगर घर पे खाना बनाती है तो क्या आपसे पैसा लेती है, चल बेटा एक प्लेट का सौ रुपया दो सौ रुपया? No no no, she is not charging money. वो उनके लिए नॉन इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन है क्योंकि वहाँ पे उस ट्रांजैक्शन के लिए वो आपसे पैसा लेती नहीं है। And that's the reason economic transactions, non economic transactions. अब अकाउंट बड़ा ही मॉनेटरी टर्म पे रहता है हमेशा से, राइट। Accounts को नॉन इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन से कुछ मतलब नहीं है। Accounts इन transactions को रिकॉर्ड ही नहीं करता, इन ट्रांजैक्शन को वैल्यू ही नहीं करता है। अकाउंट सिर्फ और सिर्फ इकोनॉमिक transactions को वैल्यू करता है। मतलब Accounts में सिर्फ और सिर्फ आपके लिए इकोनॉमिक transactions रिकॉर्ड किए जाएंगे, नॉन इकोनॉमिक ट्रांजैक्शन Accounts में नहीं आते हैं। अब बात करते हैं इकोनॉमिक transactions के अंदर आगे का डिवीजन। इकोनॉमिक transactions भी दो तरह के रहेंगे। पहला ट्रांजैक्शन जो कैश में किया जाता है और दूसरा ट्रांजैक्शन जो उधार में यानी कि क्रेडिट में किया जाता है। दुनिया में हर आदमी सब ट्रांजैक्शन कैश बेसिस पे नहीं करते। इनफैक्ट कितने सारे transactions क्रेडिट बेसिस पे होते हैं। नॉर्मली आप नॉर्मली बिजनेस में जाके देखोगे ट्रेडिंग होती है, कपड़ा खरीदा जाता है, कपड़ा बेचा जाता है, तो वहां पे क्रेडिट पीरियड मिलता है। आप शॉपकीपर हो तो आपको एक बंदा आपका अपना प्रोडक्ट देके जाएगा बेचने के लिए, वो भी आपको क्रेडिट देगा, दो महीना क्रेडिट, तीन महीना क्रेडिट, पंद्रह दिन क्रेडिट, तीन दिन क्रेडिट, क्रेडिट देता ही देता है। तो जिस ट्रांजैक्शन में ऑन द स्पॉट कैश में सेटलमेंट होता है उसे कहा जाएगा कैश ट्रांजैक्शन। और जिस ट्रांजैक्शन में सिर्फ एक प्रॉमिस है, आज एक वादा है कि भैया दो महीने बाद पैसा दूंगा, तो that becomes a credit transaction. अब देखो रियल लाइफ और किताबों की दुनिया में बड़ा ही फर्क है, बड़ा ही अंतर है यार। रियल लाइफ में आप कुर्सी पे बैठे हो, बिजनेस के ऑफिस के मेन चेयर पे बैठे हो, आपको पता है कि कौन से ट्रांजैक्शन में पैसा है और कौन से ट्रांजैक्शन में उधारी है, पैसा आना बाकी है। बट किताबों की दुनिया में हमें नहीं पता होता, तो हमें कैसे पता चलेगा? सेंटेंस को अलोबरेट करने से, दिए हुए ट्रांजैक्शन को अच्छे से पढ़ने से। तो मैंने आप लोगों के लिए कुछ स्टेप्स बनाए हैं, राइट। ये कहीं आपको मिलेंगे नहीं, ये मेरे खुद के बनाए हुए स्टेप्स है। मैंने कुछ स्टेप्स डिफाइन किए हैं जिससे कि आप कैश और क्रेडिट ट्रांजैक्शन में डिफरेंस क्रिएट कर सकते हो, कौन सा ट्रांजैक्शन कैश होगा और कौन सा ट्रांजैक्शन क्रेडिट होगा उसके लिए। तो पहला स्टेप वन, ये थोड़ा रटा रटाया है क्योंकि मैंने कहा था रियल लाइफ और किताबों की दुनिया में बड़ा ही फर्क है। सो स्टेप वन कहता है ट्रांजैक्शन को पढ़ो, ट्रांजैक्शन में देखो कहीं पे ऐसा कुछ लिखा हुआ है दैट फॉर कैश ट्रांजैक्शन हुआ है, या फॉर चेक, या रिसीव्ड कैश, या रिसीव्ड चेक।
या फिर पेड और रिसीव्ड, ऐसे कोई शब्दों का उपयोग हुआ है? Are any of these words used? If yes, then that is a cash transaction. तो उस ट्रांजैक्शन को हम कैश ट्रांजैक्शन मानेंगे। And if no, move to the next step, that is step 2। हम सेकंड स्टेप पे आएंगे, that is our step 2। Check करो कि क्या ट्रांजैक्शन में पार्टी का नाम दिया हुआ है। Check it out whether party's name is mentioned in the transaction, and if yes, party का नाम दिया हुआ है तो सर वो हो जाता है आपका क्रेडिट ट्रांजैक्शन। बट स्टेप 1 भी नहीं है, स्टेप 2 भी नहीं है, अब क्या करना है? स्टेप 3। अगर दोनों स्टेप नहीं है तो आ जाओ स्टेप 3 पर। स्टेप 3 कहता है अगर स्टेप 1 भी नहीं है, स्टेप 2 भी नहीं है, तो वो transaction by default cash transaction होगा। वो transaction by default cash transaction होगा, राइट? डोंट वरी, एग्जाम्पल देता हूं मैं आपको। मैं एक ट्रांजैक्शन मैं क्रिएट कर रहा हूं, purchased goods from, sorry not from, purchase goods of rupees 50,000 from Mohan for cash. ये है मेरा transaction, right? I have just created a transaction. चलो इसको पढ़ते हैं। Purchase goods of rupees 50,000 from Mohan for cash. Check करो स्टेप 1, क्या क्वेश्चन में for cash, paid cash, received, paid, check, ऐसे कुछ वर्ड्स है? यस है। यहां पे मुझे फॉर कैश दिख रहा है, तो अगर यहाँ पे फॉर कैश है मतलब ये ट्रांजैक्शन स्टेप 1 के कारण कैश ट्रांजैक्शन हो जाता है। आगे जाने की जरूरत नहीं है, don't go to step 2 and step 3, it is cash transaction, खत्म, ट्रांजैक्शन खत्म। बट सपोज, सपोज करते हैं ये नहीं है, ये नहीं है। अब क्वेश्चन पढ़ते हैं, purchase goods for rupees 50,000 from Mohan, step 1 for cash, for cheque, paid cash, paid cheque, कुछ है ऐसा? नहीं है। Then go to step 2, party का नाम है, yes, from Mohan, we have been given from Mohan, तो वो ट्रांजैक्शन हो जाता है क्रेडिट ट्रांजैक्शन, क्योंकि यहाँ पे पार्टी का नाम दिया हुआ है। अब थर्ड, सपोज ये भी नहीं है, परचेज गुड्स और रुपीज 50,000, दैट्स इट, इतना ही ट्रांजैक्शन है। Step 1 for cash, paid cash, step 2 creditors का नाम, स्टेप 3 जब फर्स्ट भी नहीं हो सेकंड भी नहीं हो तो बाय डिफॉल्ट उसे हम कैश ट्रांजैक्शन मानेंगे, वो बाय डिफॉल्ट कैश ट्रांजैक्शन हो जाएगा। सो ये मैंने अभी आपको बताया था किसे कैश कहा जाएगा, किसे क्रेडिट कहा जाएगा। Very very important for all those who are starting their accounts right now, जो अपना accounts चालू कर रहे हैं, जिनको बेसिक टर्म्स अभी तक क्लियर नहीं है, उनके लिए हमारी सबसे पहली डेफिनेशन हो जाती है आज ट्रांजैक्शन की, कि ट्रांजैक्शन का मीनिंग रहता है it's, it's an exchange of goods और services. Right enough guys, this was our first term of the day, that is all about transaction. बैठे रहना, कहीं जाना मत, लास्ट के 2-3 टर्म में बड़ा मजा आएगा। आगे बढ़ूंगा मैं सेकंड पे।
Now the second one is what we mean by the word capital and what we mean by the word drawings. Honestly बताऊं ना, ये वर्ड्स आपने सिर्फ accounts में ही सुनेंगे, ये और कहीं बाहर आपको नॉर्मली सुनने नहीं मिलेगा कि capital किसे कहा जाता है और ड्राइंग्स किसे कहा जाता है। चलिए मैं आपके लिए एक अच्छी सी ड्राइंग्स बनाऊंगा, ध्यान देते हैं। इट्स नॉट बिकॉज मेरा टॉपिक ड्राइंग है, no, I am just drawing this thing to explain you better. Let us suppose this is my institute, ये मेरी इंस्टीट्यूट है, हम्म, ये इसका गेट है, ये इसके अलग-अलग विंडोज है। I love to be creative, so I am trying to be one. So this is my business, this is my institute, and let us suppose this is me myself. टिंग टिंग टिडिंग टिडिंग, ठीक है, ये मैं हूं, दैट इज मोहित सर। ओके, चलिए अब समझते हैं। This is owner and this is business. एक तरफ आ गया ओनर, एक तरफ आ गया बिजनेस। ओनर के हाथ पांव तो बनाने ही पड़ेंगे यार, हाँ, now perfect, right. So this is owner, this is business. अब ओनर अगर बिजनेस में कुछ लाता है, ओनर बिजनेस में कुछ लाता है, उसे कहा जाएगा capital. और ओनर बिजनेस से कुछ लेके जाता है उसे कहा जाएगा ड्राइंग्स। टर्म्स पे ध्यान देना, ओनर अगर बिजनेस में कुछ ला रहा है तो उसे कहा जाएगा capital. ओनर बिजनेस से कुछ विड्रॉ कर रहा है तो उसे कहा जाएगा ड्राइंग्स। अब आप पूछोगे सर कुछ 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 क्या होता है? यस, ओनर बिजनेस में कैश ला रहा है capital, फर्नीचर लाया capital, assets लेके आ रहा है capital, बिल्डिंग लेके आया capital. कोई भी तरह का ओनर एसेट अगर बिजनेस में इन्वेस्ट करता है उसे कहा जाएगा capital. मंथली बेसिस पे कुछ विड्रॉ कर रहा है, थोड़ा पैसा निकाल लिया, कुछ गुड्स पड़े थे घर लेके चला गया, पुराना लैपटॉप पड़ा था घर लेके चला गया। तो अगर ओनर बिजनेस की कोई भी प्रॉपर्टी या कोई भी assets घर पे लेके जाएगा तो उसे कहा जाएगा ड्राइंग्स। तो समझना ध्यान से, मैंने आपको दो टर्म्स यहाँ पे साथ में सिखाए हैं बड़ा ही सिंपल तरीके से। अगर ओनर बिजनेस में कुछ लाता है तो capital, ओनर बिजनेस से कुछ विड्रॉ करता है तो ड्राइंग्स, राइट। मैंने जब मेरा कोचिंग स्टार्ट किया था, मैं मेरे पापा से कुछ पैसे लेके मैंने बिजनेस में इन्वेस्ट किए, capital. मैं कुछ घर पे मेरे पास पुराने कंप्यूटर्स पड़े थे तो मैं ऑफिस पे लेके आ गया पेपर्स वगैरह बनाने के लिए, capital. महीना खत्म हुआ, दो महीना खत्म हुआ, थोड़ा पैसा कमाया, घर लेके चला गया, ड्राइंग्स। तो जब भी आप पैसा लाओगे इट्स capital, आप पैसा विड्रॉ करोगे it's drawings. As simple as this. I hope this is simple and easy. बराबर है, सबको परफेक्ट है। आगे बढ़ेंगे, next one. Now the next topic, transaction number, term number 3। अब हम लोग तीसरा टर्म पढ़ने वाले हैं and the third term is all about assets.
अब आप सोचोगे व्हाट इज दिस assets. देखो assets आम आदमी आज तक सुनता आया है, ये मेरा एसेट है। एसेट को हिंदी में कहा जाता है पूंजी। हम बोलते हैं हमारी जमा पूंजी, जिसको हम लोग वेल्थ भी बोलते हैं, जिसको हम लोग वेल्थ भी बोलते हैं, हमारी जमा पूंजी, राइट। कि हमने पूरी जिंदगी में कितना पैसा बनाया है, कितना पैसा कमाया है, that is basically asset. Asset को अगर एक आम आदमी की भाषा में देखो तो asset is any particular thing which is having a market value. हर एक चीज जिसको आप मार्केट में ले जाके बेच सकते हो, हर एक चीज जिसकी एक वैल्यू है, it is an asset. If I can sell this pencil, it is an asset. If I can sell this particular computer, laptop, it is an asset. तो मैं कोई भी चीज जिसको ले जाके मार्केट में बेच सकता हूं या ऐसी कोई चीज जिसकी कोई मॉनेटरी वैल्यू हो, उसे कहा जाता है एसेट। बट Accounts इसमें भी कैटेगरीज बनाता है। Accounts कहता है assets के बेसिकली दो कैटेगरीज है। सबसे पहला हो जाता है टेंजिबल एसेट और दूसरा हो जाता है इनटेंजिबल एसेट। मैं ज्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा क्योंकि आपका पहला दिन है, आप पहली बार अकाउंट सीख रहे हो, इसलिए मैं थोड़ा ओवरव्यू टाइप ही रखूंगा इन चीजों को। टेंजिबल assets में those particular asset which can be touched, which can be feel, which can, मतलब उसको आप इजीली देख सकते हो by your naked eyes, then it's a tangible asset. But intangible assets ऐसे assets होते हैं जो दिखते नहीं हैं, जो दिखते नहीं हैं, जिनको आप अपने नेकेड आईज से देख नहीं सकते, you can only feel it, right. Example मैं देता हूं, आप सोचोगे भैया ऐसा तो क्या एसेट है यार जो दिखता नहीं है बट एसेट होता है, ऑफकोर्स होता है, ऑफकोर्स ऑफकोर्स होता है, राइट। देखो अब कहने के लिए ये भैया एक व्हाइट कलर की स्टिक टाइप चीज है, right, it's only a white colour की स्टिक टाइप चीज है, प्लास्टिक के बना हुआ कुछ भी एक इंग्रेडिएंट होगा। तो मैंने आपको पूछा बच्चा लोग क्या लगता है आपको ये पेंसिल कितने की होगी आपके लिए? सो आपने बोला सर क्या है यार, छोटी मोटी पेंसिल है, बट आप आईपैड वाईपैड पे लिख रहे हो तो ठीक है, आप बोल सकते हो भैया 200 की होगी, 500 की होगी, 1000 की होगी, 1500 की होगी, दैट्स इट, लिमिट में रहो यार, इतना बहुत है। बट मैंने जब ये हटाया और यहाँ पर रिम पे एक छोटा सा लोगो बना हुआ है एप्पल का, राइट। सो अब क्या हो गया, जैसे मैंने बोला देख बेटा यहाँ लिखा हुआ है एप्पल पेंसिल, आप बोलोगे अच्छा एप्पल की है, नहीं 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 सर, तो, तो ये 8-10 हजार की कम से कम होगी ही होगी। सर ये क्या हो रहा है, ये क्या चीज है कि अगर लोगो हटा दो तो प्रोडक्ट सस्ता होता है, लोगो लगते या किसी का नाम लगते या किसी का ब्रांड लगते ही प्रोडक्ट महंगा हो जाता है। दिस इज बिकॉज वो एक बहुत प्रीमियम प्रोडक्ट सेगमेंट में चला जाता है and this becomes your intangible asset, क्योंकि इस ब्रांड की मार्केट में गुडविल गजब है, हम इसकी गुडविल का पैसा देते हैं, हम इसके ब्रांड का पैसा देते हैं, क्योंकि इसका प्रोडक्ट भले ही बड़े सस्ता होगा, कोई भी बना सकता है प्रोडक्ट, बट इसके जैसी क्वालिटी, इसके जैसा ब्रांडिंग कोई नहीं कर सकता। So this is an intangible asset. अगर कोई पूछे कि ऐसा तो क्या यार 200 रुपए की पेंसिल है तो 10,000 में कैसे बेचेगा, ब्रांड से। दिस इज माय गुडविल। हर एक चीज गुडविल पे डिपेंड करती है। कितनी बार ऐसा होता है, कितनी बार हम कभी कभार अलग अलग कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में पढ़ने के लिए जाते हैं, राइट? कुछ कोचिंग इंस्टीट्यूट्स की फीस बहुत कम होती है, दस, पंद्रह हजार, बीस हजार पूरे साल की। कुछ कोचिंग इंस्टीट्यूट्स की फीस बहुत ज्यादा होती है, सत्तर हजार, अस्सी हजार, लाख रुपए पूरे साल की। Now can you say me what's the difference? Sir, the difference is teaching methods, the difference is knowledge of the teacher जो वहां पढ़ा रहा है। And this becomes a third intangible asset, that is know how, जिसको हम बोलते हैं नॉलेज। यार ये पंद्रह हजार वाला टीचर पंद्रह हजार जैसा ही है, और जो पचास हजार वाला टीचर है उसका नॉलेज फैक्टर, उसका एक्सपीरियंस, उसका वे ऑफ एक्सप्लेनेशन ही सुपर्ब है। So it becomes again an intangible asset. ऐसे बहुत सारे होते हैं। There are many types of intangible assets like copyright, like trademark, there are many many types of intangible assets. But the moral is, ऐसे कोई भी assets, ऐसे कोई भी चीज जो आपकी चीजों की कीमत को बढ़ा देती है, वो आपके लिए एक एसेट हो जाता है। Goodwill, copyright, trademark, know how, these are different examples of intangible assets. अब अगर मैं बात करूंगा टेंजिबल assets की, तो भैया टेंजिबल assets दो तरह के होते हैं वापस से। पहला हो जाता है fixed asset, the first one is fixed asset and the second one is current asset. Tangible asset दो तरह के हो गए, पहला वाला हो गया फिक्स्ड एसेट और दूसरा वाला हो जाता है करंट एसेट। बड़ा ही सिंपल है। अगेन फिक्स्ड एसेट क्या होता है? Fixed asset means those assets which are not changed during the whole year, जो इतना इजीली बदले नहीं जाते हैं, जो बहुत लंबे टाइम तक सेम रहते हैं, उन्हें कहा जाता है फिक्स्ड एसेट, जिनको हम बार-बार चेंज नहीं करते हैं, which remains constant for a very longer period of time, that is basically fixed asset. For example, for example AC, आपके घर पे अगर एसी है, एयर कंडीशनर है, तो क्या आप लोग हर साल नए एसी लाते हो? नहीं यार, एक बार लगा दिया पांच छह साल छुटकारा मिनिमम, वो भी मिनिमम है, खराब नहीं होगा तो दस दस साल तक भी चलाते हैं। This is a fixed asset. For example washing machine, आपकी मम्मी वॉशिंग मशीन लेके आई है, सो डू यू फील हम हर साल वॉशिंग मशीन खरीदते हैं या हमें बार बार वॉशिंग मशीन खरीदना पड़ता है? नो, नॉट एट ऑल, हम नहीं खरीदते, एक बार आ गया काम खत्म, right? So this is a type of fixed asset, इन्हें कहा जाएगा फिक्स्ड एसेट क्योंकि ये रोज रोज खरीदे नहीं जाते हैं। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल है, like your factory, like your offices, like आपका घर, आपकी कार, राइट? हम ये चीजें हर साल बदलते नहीं हैं, they are fixed asset. So any particular asset which remains for more than twelve months, अगर वो बारह महीने से ज्यादा चलता है तो उसे फिक्स्ड एसेट कैटेगरी में हम डालते हैं। जबकि current asset which keeps on changing, जो बार बार बदला जाता है, जो बार बार चेंज होता है। फॉर एग्जाम्पल कैश बैलेंस, क्या आपके पास कैश बैलेंस हर बार सेम रहता है? नहीं यार, नॉट एट ऑल। आज हजार जेब में, कल पंद्रह सौ होंगे, किसी दिन जीरो भी हो जाते हैं। So it keeps on changing. Business में क्या कैश सेम रहता है? नहीं, बिल्कुल नहीं, कभी ज्यादा कभी कम, it keeps on changing. It is a current asset, right? उसे करंट एसेट कहा जाता है। सेम वे स्टॉक, क्या हमारे पास स्टॉक सेम रहता है? नो भाई, आज पांच सौ साड़ी है दुकान के अंदर, कल और स्टॉक आएगा तो पंद्रह सौ हो जाएगी, परसों बिक जाएगा तो सौ हो जाएगी। तो it keeps on changing. So these are basically termed as current assets. So current asset means which keeps on changing, before less than 12 months, जो 12 महीने से पहले पहले बदली जाती है, चेंज हो जाती है, तो उसे कहा जाएगा करंट assets, राइट। और भी बहुत एग्जांपल्स है, बट अभी वो वर्ड्स आपको समझ में नहीं आएंगे तो मैं आगे डिटेल में बताता रहूंगा, राइट। सो मैंने अभी आपको क्या बताया, मैंने बताया फिक्स्ड एसेट और मैंने आपको बताया current asset. Fixed asset basically क्या हो जाता है, fixed asset is those particular asset, fixed asset is those particular asset जो कभी भी चेंज नहीं होते, जो मोर देन 12 मंथ्स तक आराम से चलते हैं। जबकि करंट एसेट ऐसे assets होते हैं जो हर बार 12 महीने से पहले पहले चेंज हो जाते हैं, तो उसे कहा जाता है current assets, right. So guys आप चाहो तो इसको भी पूरा कॉपी कर लो, मैंने परफेक्टली आपके लिए लिख के रखा है। एंड I am saying you ये कंप्लीट नहीं है, there are many other assets like fictitious assets and many, there are many type, but मैंने फिलहाल आपको ऊपर का ऊपर का बताया। You are beginner right now, ऐसा समझ के है कि आप लोग पहली पहली बार अकाउंट सीख रहे हो, पहली पहली बार इन टर्म्स को सीख रहे हो। मैंने ये समझ के आपको पहली पहली बार खाली इतना सा टॉपिक क्लियर किया है, that is what we mean by the word assets, right enough. अब आगे बढ़ेंगे हम हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे, and our next topic is all about liabilities. Our next topic is all about liabilities. Now, what we mean by this beautiful word liabilities, ये क्या होता है, राइट? Liabilities किसे कहा जाएगा? हमने ये भी शायद जनरलाइज टर्म्स में सुना होगा that I have a liability to clear, यार this is my liability, I have to pay it, right? अब मैं आपको accounting प्रोस्पेक्ट से बताता हूं कि लायबिलिटी क्या होता है। लायबिलिटी का मतलब होता है कर्जा। लायबिलिटी का मतलब होता है कर्जा, हिंदी में कहा जाता है कर्जा, जैसे इंग्लिश में हम बोलते हैं डेट, जैसे इंग्लिश में हम बोलते हैं डेट। सर यहाँ पे बी लिखते हैं, बोलते नहीं है, इसको डेप्थ नहीं बोलेंगे, इसको बोलेंगे debt. B is silent, right, बोलेंगे इसको डेट ही। सो लायबिलिटी का मतलब हो जाता है कर्जा। सर आपके सर पे कभी भी कोई उधारी हो, अरे यार इसको पैसे देने हैं, या किसी से मुंह छुपा के भागने की नौबत आ रही है, ये देख लेगा पैसे मांग लेगा, सो समझ लेना आपके सर पे कर्जा है, आपके सर पे लायबिलिटी है। किसी को भी पैसे चुकाने का बाकी हो मतलब वो लायबिलिटी होता है। कोई भी रीजन से हो सकता है, it can be because of business transactions और it can be because of personal transactions. Liabilities are liabilities. मैंने किसी से गुड्स लिए, प्रॉमिस किया था एक महीने में पैसे दे दूंगा, डेढ़ महीना दो महीना हो गया, वो फोन करा मैं उठा नहीं रहा हूं, मुंह छुपा के निकलना पड़ता उसकी दुकान के बाहर से। It is a liability. किसी दोस्त से पैसे लिए थे, हफ्ते दस दिन में देने का वादा किया था, साल ऊपर हो गया, आज तक पैसे लौ-, लौटाए नहीं है। It is a liability. So liability मतलब किसी भी तरह से किसी भी चीज का कोई डेट हो, हमारे सर पे कोई कर्जा हो, हमारे सर पे कोई उधारी हो, कोई बर्डन हो, तो उसे कहा जाता है लायबिलिटी। अगेन लायबिलिटी दो तरह की होती है, पहली शॉर्ट टर्म लायबिलिटी और दूसरी long term liability. The first type is short term liability and the second type is long term liability. तो लायबिलिटी दो तरह की हो जाती है, पहला होता है शॉर्ट टर्म लायबिलिटी, दूसरा होता है long term liability. Same same जैसे मैंने पहले कहा था, अगर आपकी लायबिलिटी लेस देन 12 मंथ्स में क्लियर होने वाली है तो उसे कहा जाएगा शॉर्ट टर्म लायबिलिटी। बट अगर आपकी लायबिलिटी भैया मोर देन 12 मंथ्स चलने वाली है राइट, मोर देन 12 मंथ्स रहने वाली है वो लायबिलिटी, तो उसे कहा जाएगा लॉन्ग टर्म लायबिलिटी। अगर 12 महीने से कम है तो शॉर्ट टर्म लायबिलिटी, 12 महीने से ज्यादा है तो उसे कहा जाएगा लॉन्ग टर्म लायबिलिटी। एग्जाम्पल्स देखते हैं, जैसे कि अगर आपने कार लोन लिया, भैया कार लोन 3 से 5 साल तक का होता है, लॉन्ग टर्म लायबिलिटी। आपने होम लोन लिया, होम लोन 5 से लेके 20 साल तक का होता है, it's a long term liability, right. So ऐसे कोई भी लोन जो बहुत लंबे ड्यूरेशन के लिए होता है, जिनकी लंबी लंबी किश्तें होती है, जिसमें हमें हर मंथली ईएमआई भरना पड़ता है, इक्वेटेड मंथली इंस्टॉलमेंट्स देने पड़ते हैं हमें, then that particular liability is termed as long term liability. <coughs> उन्हें कहा जाएगा लॉन्ग टर्म लायबिलिटी। वाइसा वर्सा, अगर हमारी लायबिलिटी बहुत ही शॉर्ट टर्म के लिए, 2 महीना, 3 महीना, 6 महीना, उसे कहा जाता है शॉर्ट टर्म लायबिलिटी। फॉर एग्जाम्पल, आपने कोई शॉर्ट टर्म लोन लिया हो किसी से 3-4 महीने के लिए, या आपने किसी फ्रेंड से पैसा बोरो किया है कुछ पर्टिकुलर टाइम पे चुकाने के लिए, या आपके कोई गुड्स आपने उधारी पे खरीदे हैं, आपने गुड्स बाय किए हैं क्रेडिट पे, जिसके लिए टर्म यूज किया जाता है क्रेडिटर, जो मैं आपको आगे सिखाने वाला हूं, तो उसे कहा जाएगा शॉर्ट टर्म लायबिलिटी। तो ऐसी कोई भी लायबिलिटी जिसको आपको शॉर्ट टर्म में क्लियर करना है, लेस देन 12 मंथ्स में क्लियर करना है, तो उसे कहा जाएगा शॉर्ट टर्म लायबिलिटी। और अगर आपको उस लायबिलिटी को 12 महीने से ज्यादा तक खींचना पड़ेगा तो उसे कहा जाएगा लॉन्ग टर्म लायबिलिटी। तो this was my fourth term of the day. चलिए आगे बढ़ेंगे थोड़ा सा, फिफ्थ टर्म पे मैं आऊंगा, दो और है, ज्यादा नहीं, इतना डिटेल में नहीं जाऊंगा, ऊपर ऊपर के बता रहा हूं इसलिए। The next one is debtors and creditors. पहले तो मैं इसके नीचे आपको लिख देता हूं, debtors मतलब जिससे पैसा लेना हो और क्रेडिटर्स मतलब जिसको पैसा देना हो। debtors मतलब जिससे आप पैसे मांगते हो और क्रेडिटर्स मतलब जो आपसे पैसे मांगता है। तो भैया आप अगर किसी से पैसे मांगोगे मतलब वो आपके लिए एसेट है, और कोई और आपसे पैसे मांगेगा मतलब वो आपके लिए लायबिलिटी है, राइट, वो आपके लिए लायबिलिटी है। इसलिए debtors एसेट होते हैं, current asset, liabilities creditors liabilities होते हैं, that is short term liability, और करंट लायबिलिटी बोलोगे तो भी चलेगा, राइट। चलिए अब पहले थोड़ा डिटेल में समझते हैं एग्जाम्पल के साथ में। Let us suppose this is mister A and this is mister B, right. और हम मिस्टर ए की तरफ से सोच रहे हैं, right, we are thinking from the view point of mister A. हमारा व्यू पॉइंट, हमारा नजरिया मिस्टर ए के व्यू पॉइंट से है। मिस्टर ए ने मिस्टर बी को गुड्स बेचे, राइट, और मिस्टर बी ने मिस्टर ए को प्रॉमिस किया कि सर आपको एग्जैक्टली दो, दो महीने बाद में पैसे दे दूंगा। तो अब मिस्टर ए के लिए मिस्टर बी हो जाते हैं debtor. Mister A mister B से पैसे मांगता है तो मिस्टर ए के लिए मिस्टर बी हो जाते हैं डेटर, वाइसा वर्सा। मिस्टर बी के व्यू पॉइंट से सोचो तो मिस्टर बी के लिए मिस्टर ए हो जाता है क्रेडिटर, क्योंकि मिस्टर बी को पैसा देना है और मिस्टर ए को पैसा लेना है, तो जिससे लेना है वो डेटर, जिसको देना है वो क्रेडिटर, राइट। ये टर्म बहुत बार आने वाले, कंफ्यूज मत होना। debtors assets होते हैं, क्रेडिटर्स liabilities होती है। debtors मतलब हमारा हक है उस पे, कहीं रोड पे दिखेगा पकड़ लूंगा, चल ला मेरे पैसे, दैट इज debtors. क्रेडिटर्स मतलब उसको चुकाना बाकी है, कहीं दिखेगा तो मुंह बचा के भागना पड़ेगा कि भैया देखेगा पैसे मांग लेगा, because it's a liability. Is that clear? So आज का हमारा नेक्स्ट टॉपिक था debtors एंड क्रेडिटर्स। अब लास्ट वाला, मेरा फेवरेट वाला, क्यों फेवरेट है मैं बताऊंगा आपको, क्योंकि आप लोग सब उसको गलत समझते हो और आपको गलत समझाया जाता है, राइट। चलो एक और बताऊंगा मैं आपको। Next one is purchase and sale. अब आप पूछोगे क्या सर ये कैसे फेवरेट हुआ आपका, तो कितना सिंपल है, परचेज मतलब खरीदना, सेल मतलब बेचना। नहीं बच्चा, इतना सिंपल होता तो मेरा फेवरेट नहीं होता। आपको यही सिखाया जाता है कि परचेज मतलब खरीदना, सेल मतलब बेचना। बट Accounts इतना सिंपल नहीं है। Accounts ये नहीं कहता परचेज मतलब खरीदना, सेल मतलब बेचना। No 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 no. Accounts कहता है चल माना तेरी बात, परचेज खरीदना है, सेल्स बेचना है, बट Accounts में परचेज मतलब सिर्फ खरीदना नहीं होगा। तो क्या होगा? Only and only purchase sale कब यूज किए जाएंगे वर्ड्स? जब आप ट्रेडिंग गुड्स खरीद रहे हो। ट्रेडिंग गुड्स मतलब क्या होता है? जिन चीज का आपका बिजनेस है, अगर आप वो गुड्स खरीद रहे हो तो आपके लिए परचेज और आपके लिए सेल होगा। अगर आप उसके सिवाय कुछ और खरीद रहे हो तो आपके लिए परचेज सेल नहीं है। Let us take an example, let us take an example. मेरे फादर का साड़ी का बिजनेस है, right? He is having a sari business. वो साड़ी खरीदते हैं रॉ, उस पर डिजाइनिंग प्रिंटिंग करके मार्केट में बेचते हैं। Okay, so he is having sari business. अब मेरे फादर ने ग्रे खरीदा, कपड़ा खरीदा, रॉ कपड़ा खरीदा, परचेज, उस पर डिजाइनिंग प्रिंटिंग करके मार्केट में बेचा, सेल। तो अगर मेरे पापा कपड़ा खरीद रहे हैं, कपड़ा बेच रहे हैं, वो उनके लिए परचेज और सेल है। बट मेरा बर्थडे था, मेरे पापा ने सोचा भैया बेटे के लिए अब की बार एक नया लैपटॉप लेके जाते हैं। मेरे पापा एक दुकान में गए, वहां से उन्होंने लैपटॉप खरीदा, मुझे लाके दिया। सो दैट लैपटॉप खरीदना इज नॉट परचेज, लैपटॉप खरीदना परचेज नहीं होता है। आप बोलो कि क्यों सर, खरीदा तो है। यस, जनरल लाइफ में वो परचेज है, बट Accounts कहता है purchase means only and only trading goods, जिसका आपका बिजनेस है वही परचेज में गिना जाएगा, बाकी को हम परचेज में नहीं गिनेंगे। सेम वे सेल, अगर हम कपड़ा बेच रहे हैं सेल, मेरा पुराना मोबाइल पड़ा था बेच के आ गए पापा, इट्स नॉट सेल। घर का पुराना फर्नीचर था बेच दिया, इट्स नॉट सेल। तो परचेज और सेल को बहुत समझ के यूज करना है, आपको गलत सिखाया जाएगा अगर कहा जाएगा परचेज मतलब खरीदना, सेल्स मतलब बेचना, दैट्स अ रॉन्ग थिंग। हर चीज खरीदना परचेज नहीं होता और हर चीज बेचना सेल्स नहीं होता है। Accounts कहता है only and only trading goods, only and only trading goods, right. Important रहेगा, ध्यान रखना परचेज सेल।
अब एक एक्स्ट्रा एडिशनल लास्ट, ये आपको कोई नहीं सिखा सकता है मेरे सिवाय, क्योंकि जो सिखाएंगे गलत सिखाएंगे, right. This is last additional one, the most important one, ये मैंने आपको एक एडिशनल दिया है, that is expense and expenditure. भैया बड़ा कंफ्यूजन है इसके बीच में। मैंने जब जब बच्चों को पूछा चलो बताओ what's the difference between expense and expenditure, बच्चा हाथ उठाता बोलता है सर स्पेलिंग का। मैंने बोला भैया वो नहीं है, वो तो सबको पता है स्पेलिंग का डिफरेंस है। एक्सपेंस expenditure में फर्क है। मैं बता देता हूं, मुझे आपको क्वेश्चन पूछने का मौका नहीं मिल रहा है, so let me explain you that there is a difference between expense and expenditure. पहले बात करते हैं एक्सपेंस की। एक्सपेंस मतलब होता है रिकरिंग expenses, जो बार बार इनकर होते हैं, they are recurring in nature, जबकि expenditure are non recurring in nature, they are non recurring in nature, वो बार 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 आते नहीं हैं। expenses आपको हर महीने, हर दो महीने या लेस देन ट्वेल्व मंथ में वापस से आपको पे करने की बारी आ जाएगी, जबकि expenditure करने के बाद में बारह महीने तक मैक्सिमम मोर देन ट्वेल्व मंथ ही वो चलने वाले हैं। मैक्सिमम कोई लिमिट नहीं है, मोर देन ट्वेल्व मंथ्स वो चलने ही वाले हैं, उन्हें कहा जाता है expenditure. एग्जाम्पल, आपने सैलरी पे की, भैया हर महीने आ जाएगा आदमी लेने के लिए। आपने मोबाइल बिल पे किया, हर महीने वो आपके पास मांगने आ जाएगा, इट्स एन एक्सपेंस। बट अगर आपने कार खरीदी, क्या हर महीने कार खरीदोगे? नो, एटलीस्ट बारह महीने से ज्यादा चलती चलती है वो हंड्रेड परसेंट। आपने फर्नीचर खरीदा तो क्या हर महीने खरीदते हो? नो, बहुत चलता है वो भी। So that is an expenditure. So in short, in short expenditure हमेशा या तो एसेट क्रिएट करता है, या तो एसेट बढ़ाता है आपके, या आपकी लायबिलिटी को कम करता है। आप कोई लोन चुका दोगे, that is also an expenditure, right. So expenditure या तो आपके assets बढ़ाएगा या आपकी लायबिलिटी कम करेगा, जबकि एक्सपेंस में assets और liabilities पे कोई भी फर्क पड़ता नहीं है। There is no change in the stock of assets और liabilities, there is no change. Asset liability जैसे हैं वैसे के वैसे ही रहने हैं, उनमें कोई फर्क पड़ना नहीं है। सो ध्यान देना, expenses आर दोज थिंग्स जो एसेट क्रिएट नहीं करते। ध्यान रखना, एक्सपेंस expenditure बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा। एक्सपेंस बेसिकली क्या हो गया, रिकरिंग नेचर के होंगे जो कभी भी आपके लिए एसेट क्रिएट नहीं करते हैं। Expenditure नॉन रिकरिंग नेचर के होते हैं जो आपके लिए एसेट क्रिएट कर देते हैं। सो, ये मैंने आज आपको सेवन ब्यूटीफुल टर्म्स बताए थे। सेवन नहीं, मोर देन सेवन होंगे, एक एक में दो दो भी थे। सो, लगभग लगभग दस टर्म्स मैंने आपको बताए हैं। इसके बाद भी अगर आपको कुछ accounting टर्म्स में इश्यूज हो, आप मेरे यूट्यूब वीडियो में नीचे कमेंट में लिख के छोड़ दो, होगा तो मैं एक ऐसा वीडियो और बना दूंगा आपको जहां पे मैं और भी आपको accounting टर्म्स के बारे में बता सकता हूँ। वैसे accounts में बहुत सारे टर्म्स है, it's not possible to cover all the terms in a single video, but then too अगर आपको कोई और टर्म्स जानने हैं या आप चाहते हो कि मैं एक्सप्लेनेशन दूं, so do share it in comment of my YouTube video. Right enough, this was for the day. Have a nice day all of you.